अभी हाल ही में China के द्वारा standard map ऑफ China का 2023 का संस्करण जारी किया है और इस मैप को लेकर भारत को क्यों ऐतराज है? भारत को इसलिए चिंता है और ऐतराज है क्योंकि हमारे Aksai Chin जो लद्दाख वाला हिस्सा है और जो arunachal pradesh वाला हिस्सा है, इसे इसने अपना भाग माना है, अपने मैप में दिखाया है। और China की स्थिति देखकर अंग्रेजों जैसी ही लगती है कि उनकी जिस तरह से विस्तारवादी नीति हुआ करती थी ना, आजकल आप देखिए China की भी वैसी ही है। China की सीमा जितने भी देशों से लगती है लगभग सबसे उसका सीमा विवाद बना हुआ है। आप देखिए हमारी प्यारी पृथ्वी है, इसमें आप देखेंगे ये एशिया में ये हमारा प्यारा भारत है और हमारा पड़ोसी China आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। ये आपको China देखने को मिलेगा। देखिए ये China है, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, arunachal pradesh, 5 राज्यों की सीमा हमारी लगती है China से। तिब्बत पहले आज़ाद हुआ करता था, बाद में आप देखिए China ने कब्जा कर लिया और तिब्बत पर कब्जा करने के बाद आप देखिए लद्दाख Aksai Chin तक आ गया है। समझ रहे हैं आप लोग? वरना आप सोचिए अगर तिब्बत आज़ाद होता तो हमारी तो सीमा ही China से ना लगती और हम लोग बिंदास रहते। तो आज हम लोग इस मैप से जुड़े हुए जितने भी पहलू हैं और भारत और China की सीमा के जो भी ऐतिहासिक पहलू हैं, जो युद्ध हुए हैं, उन सब के बारे में एक ओवरव्यू हम लोग ले लेते हैं। अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, खासकर सिविल सर्विस और स्टेट पीसीएस की, तब आप देखते हैं कि इस तरह के क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछ लिए जाते हैं। अगर हम लद्दाख की बात करें तो इसकी राजधानी लेह है और आप सभी जानते हैं कि 2019 में इसे केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया है। इसका क्षेत्रफल देखें तो 59,146 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। इसकी सीमा China, अफगानिस्तान और पाकिस्तान से लगती है। वहीं अगर आप लोग थोड़ा और देखें तो देखिए ये Aksai Chin जो लद्दाख का भाग है हमारा, इस पर China कब्जा किए हुए। यहाँ आप देखिए इस वैली पर भी आप देखते हैं कि China कब्जा किए हुए, पाकिस्तान ने ये दे दी थी। ये आप देखते हैं कि पीओके है, पाकिस्तान जो हमारे हिस्से पर कब्जा किए हुए है। यहाँ आप लोग और अच्छी तरह से देख सकते हैं, ये China के पास ये भाग है और ये आप देख रहे हैं पूरा पाकिस्तान के पास है, ये हमारा भाग है, ठीक है। और यहीं arunachal pradesh के बारे में अगर आप बात करें तो ईटानगर इसकी राजधानी है। इसकी सीमा आप देखिए भूटान, China और म्यांमार से लगती है, राज्यों में असम और नागालैंड से लगती है। arunachal pradesh को आप देखिए 21 जनवरी 1972 में केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया था। 20 फरवरी 1987 में इसे राज्य का दर्जा दिया गया था। विधानसभा में 60 सीटें हैं, राज्यसभा में 1 सीट है, लोकसभा में 2 सीटें हैं। और arunachal pradesh का हिस्सा कितना क्षेत्रफल है? 83,743 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है arunachal pradesh. और China इसे तो पूरा हिस्सा बताता रहता है, अवैध गांव भी बसाता रहता है, यहाँ अवैध निर्माण भी करता रहता है।
तो ये आप देखेंगे अगर नए मानचित्र में क्या चीनी दावे हैं, तो इसमें आप देखिए क्षेत्रीय दावे देखिए। मानचित्र में arunachal pradesh और Aksai Chin को चीन के हिस्से रूप में दर्शाया गया है इसमें, जो अभी इन्होंने नया मैप जारी किया है। और ये दावे लंबे समय से चीन और भारत के बीच विवाद का मुद्दा भी बना हुआ है। चाहे आप देखते हैं कि लद्दाख वाला हिस्सा देख लीजिए या फिर arunachal pradesh वाला हिस्सा देख लीजिए। मानचित्र में 9 डैश लाइन भी शामिल है, जो एक विवादास्पद सीमांकन है या पूरे दक्षिण चीन सागर को कवर करती है और इस रणनीतिक समुद्री क्षेत्र पर बीजिंग के दावों को रेखांकित करती है। जो आप दक्षिण चीन सागर देखते हैं ना, इसे भी इसने अपने अंडर में ले लिया है। अगर आप लोग देखें तो देखिए ये हमारा प्यारी पृथ्वी है, इसमें अगर आप लोग देखें तो ये आप लोगों को दक्षिण चीन सागर देखने को मिलेगा, ये ताइवान देखने को मिलेगा। ताइवान को अपना हिस्सा सा बताता रहता है, इसको लेकर भी विवाद चलता रहता है। और मानचित्र में 10वीं डैश लाइन को भी दर्शाया गया है, जो ताइवान द्वीप पर बीजिंग के दावों को रेखांकित करती है। स्थानों के नाम बदलना, चीन का नया मानचित्र जारी करना उसकी पिछली कार्रवाइयों के अनुरूप है, जैसा कि arunachal pradesh में स्थानों के नामों को मानकीकृत करना, जिसमें आप देखिए राज्यों की राजधानी के करीब के क्षेत्र भी शामिल है इसमें। एक आप देखिए डिजिटल मैपिंग, भौतिक मानचित्र के अलावा चीन स्थान आधारित सेवाओं और सटीक कृषि प्लेटफॉर्म, अर्थव्यवस्था और इंटेलिजेंट कनेक्टेड व्हीकल सहित विभिन्न अनुप्रयोग हेतु डिजिटल मानचित्र जारी करने के लिए तैयार है। और भारत और चीन के बीच सीमा विवाद का मुद्दा अगर हम लोग देखें तो आप देखेंगे हमारी सीमा China से कितनी लगती है। भारत चीन सीमा विवाद 3488 किलोमीटर की साझा सीमा पर लंबे समय से चल रहा है, यानी कि भारत की सीमा China से 3488 किलोमीटर की लगती है और जटिल क्षेत्रीय विवादों को संदर्भित भी करता है। और विवादों के मुख्य क्षेत्र पश्चिमी क्षेत्र में स्थित Aksai Chin और पूर्वी क्षेत्र में arunachal pradesh हिस्सा शामिल है। आपको जो मैप में बताया ना, ये आप देखिए ये भाग है, और arunachal pradesh में अगर आप लोग देखना चाहें तो ये arunachal pradesh आपको देखने को मिलेगा। तो यही लेकर आप देखते हैं कि विवाद बना हुआ है। Aksai Chin की बात करें तो चीन Aksai Chin को अपने शिनजियांग क्षेत्र के हिस्से के रूप में दावा करता रहता है, जबकि भारत इसे अपने केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख का हिस्सा मानता है। यह क्षेत्र चीन पाकिस्तान आर्थिक गलियारे CPEC के निकट होने और सैन्य मार्ग के रूप में इसकी क्षमता के कारण रणनीतिक महत्व रखता है। और कुछ समय पहले आपने देखा होगा यहाँ हमारे सैनिक और China के सैनिकों के बीच झड़प भी हुई थी। और आप देखते हैं कि arunachal pradesh तो चीन पूरे arunachal pradesh राज्य पर दावा करता है और इसे दक्षिण तिब्बत कहता है। भारत इस क्षेत्र को पूर्वोत्तर राज्य के रूप में प्रशासित करता है और अपने क्षेत्र का अभिन्न अंग भी मानता है।
कोई स्पष्ट सीमांकन नहीं है ना। एक तो भारत और चीन की सीमा के बीच सीमा स्पष्ट रूप से सीमांकित नहीं है। कुछ हिस्सों पर कोई पारस्परिक रूप से सहमत वास्तविक नियंत्रण रेखा LAC नहीं है। 1962 के भारत चीन युद्ध के बाद LAC अस्तित्व में आई थी और भारत चीन सीमा को 3 सेक्टरों में बांटा गया है। एक पश्चिमी क्षेत्र में आप देखिए लद्दाख हो गया, मध्य क्षेत्र में आप देखिए हिमाचल प्रदेश उत्तराखंड हो गया, पूर्वी क्षेत्र में arunachal pradesh और सिक्किम हो गया। ये सब आप लोग देखिए LAC आप लोगों को यहाँ देखने को मिलेगी जो Aksai Chin को लद्दाख से अलग करता है। LOC देखिए POK को भारत से अलग करता है। तो ये सब याद रखिएगा। ये आप देखिए arunachal pradesh वाला हिस्सा हो गया, यहाँ सिक्किम आप देख लीजिए। और सैन्य गतिरोध की बात करें तो 1962 का भारत चीन युद्ध सीमा विवाद के कारण कई सैन्य गतिरोध और झड़पें हुई, जिनमें आप देखिए 1962 का भारत चीन युद्ध भी शामिल है। दोनों देशों ने सीमा पर शांति बनाए रखने के उद्देश्य से विभिन्न समझौतों और प्रोटोकॉल के साथ तनाव को प्रबंधित करने का प्रयास भी किया है। हालिया झड़पें देखें तो संघर्ष की सबसे गंभीर हालिया घटना वर्ष 2020 में लद्दाख की गलवान घाटी और 2022 में आप देखिए arunachal pradesh के तवांग में हुई थी। और पर्यवेक्षक इस बात से सहमत हैं कि सीमा के दोनों ओर वास्तविक नियंत्रण रेखा L line of actual control LAC पर वर्ष 2013 के बाद से गंभीर सैन्य टकराव की घटनाओं में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है, वृद्धि देखने को मिल रही है। सीमा विवाद निपटान तंत्र की बात करें तो एक 1914 का शिमला समझौता, तिब्बत और पूर्वोत्तर भारत के बीच सीमा का सीमांकन करने के लिए 1914 में शिमला में तीनों तिब्बत, चीन, ब्रिटिश भारत के प्रतिनिधियों का एक सम्मेलन आयोजित किया गया था। चर्चा के बाद समझौते पर ब्रिटिश भारत और तिब्बत द्वारा हस्ताक्षर किए गए, जबकि चीनी अधिकारियों द्वारा हस्ताक्षर नहीं किए गए। और वर्तमान में भारत इसे मान्यता देता है, लेकिन चीन ने शिमला समझौते और मैकमोहन रेखा दोनों को अस्वीकार कर दिया। और China कहता है कि हमारे बीच और आपके बीच नहीं समझौता हुआ था, ये आपका भारत का और तिब्बत के बीच हुआ था। 1954 का पंचशील समझौता, पंचशील सिद्धांत ने स्पष्ट रूप से एक दूसरे की संप्रभुता और क्षेत्रीय अखंडता का सम्मान करने की इच्छा का संकेत दिया। शांति और स्थिरता बनाए रखने पर समझौता, ये आप देखिए इस वर्ष 1993 में हस्ताक्षर किए गए और जिसमें बल के प्रयोग को त्यागने, LAC की मान्यता और बातचीत के माध्यम से सीमा मुद्दे के समाधान का आह्वान किया गया था। LAC के सैन्य क्षेत्र में विश्वास बहाली उपायों पर समझौता, आप देखिए इस पर वर्ष 1996 में हस्ताक्षर किए गए थे, जिसमें LAC पर असहमति के समाधान के लिए गैर आक्रामकता, बड़े सैन्य आंदोलनों की पूर्व सूचना और मानचित्रों के आदान प्रदान करने की प्रतिबद्धता व्यक्त की गई थी इसमें।
सीमा रक्षा सहयोग समझौता, तो डेपसांग घाटी की घटना के बाद 2013 में इस पर हस्ताक्षर किए गए थे। और चीन के नए मानचित्र का भारत पर क्या प्रभाव पड़ेगा ये भी जान लीजिए। जो आप देखिए China ने नया मानचित्र जारी किया हुआ है, इसका भारत पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो इसमें आप देखिए प्रादेशिक दावा, विवादित क्षेत्रों को अपने आधिकारिक मानचित्र में शामिल करके चीन अपने क्षेत्रीय दावों को मजबूत कर रहा है और arunachal pradesh Aksai Chin पर भारत की संप्रभुता को चुनौती दे रहा है और सीमा विवाद को बढ़ा रहा है। राजनीतिक तनाव, तो आप देखिए चीन की हरकतों से दोनों देशों के बीच कूटनीतिक तनाव पैदा हो सकता है और भारत ने लगातार चीन के क्षेत्रीय दावों को खारिज किया, संभवतः अपने स्वयं के दावों की पुष्टि के साथ जवाब भी दिया है। और द्विपक्षीय संबंधों पर प्रभाव, तो यह भारत चीन संबंधों में तनाव पैदा कर सकता है और जिससे आप देखते हैं कि व्यापार और निवेश और लोगों के बीच आदान प्रदान सहित विभिन्न क्षेत्रों में सहयोग प्रभावित हो सकता है। और इसमें आप देखिए क्षेत्रीय असंतुलन भी, तो आप देखिए सीमा विवाद का व्यापक क्षेत्रीय शक्ति संतुलन पर प्रभाव पड़ता है। यह चीन के प्रभाव का मुकाबला करने के लिए अन्य देशों और क्षेत्रीय समूहों के साथ भारत के रणनीतिक संरेखण में को भी प्रभावित कर सकता है। अब बात आती है कि भारत को चीन की प्रादेशिक और क्षेत्रीय मुखरता से कैसे निपटना चाहिए, क्या कर सकता है भारत अपनी तरफ से। तो एक तो आप देखते हैं कि कूटनीति और संवाद, तो भारत चीन सीमा मामलों पर विशेष प्रतिनिधि वार्ता और परामर्श एवं समन्वय कार्यतंत्र जैसे स्थापित तंत्रों के माध्यम से चीन के साथ राजनयिक वार्ता में संलग्न रहने की आवश्यकता है। सबसे पहले तो बात करने की जरूरत है। शांतिपूर्ण समाधान, द्विपक्षीय समझौता का पालन, सीमा पर शांति तथा स्थिरता बनाए रखने के महत्व पर जोर देना चाहिए। और एक आप देखिए सीमा पर अवसंरचना की मजबूत करना। और आप देखते हैं कि भारतीय बलों के लिए गतिशीलता और प्रतिक्रिया क्षमताओं को बढ़ाने के लिए सड़कों, पुलों, हवाई पट्टियों और संचार नेटवर्क सहित सीमा अवसंरचना में बेहतरी के लिए निवेश करना चाहिए। और आप देख रहे हैं काफ़ी हद तक हम लोग कर भी रहे हैं इस क्षेत्र में। जहाँ तक आप देखिए पहले हमारे रोड नहीं डले हुए थे, जहाँ आप देखते हैं कि क्या हवाई अड्डे नहीं थे, वहाँ हवाई अड्डे भी बन चुके हैं। सीमावर्ती क्षेत्रों में सैनिक और आपूर्ति की तेजी से तैनाती सुनिश्चित करने के लिए लॉजिस्टिक्स हब एवं अग्रवर्ती अड्डा विकसित करना चाहिए। सैन्य तैयारी बढ़ाना, सीमा क्षेत्र में प्रभावी ढंग से निगरानी करने और किसी भी घटना को लेकर प्रतिक्रिया देने के लिए उन्नत उपकरणों, प्रौद्योगिकी और निगरानी क्षमताओं में निवेश करना चाहिए ताकि सशक्त बलों को मजबूत बनाया जा सके। एक सीमावर्ती क्षेत्रों में तैनात सैनिकों के प्रशिक्षण तत्परता को बढ़ाने पर ध्यान दिया जाना चाहिए। तो आप देखिए क्षेत्रीय एवं वैश्विक भागीदारी, समान विचारधारा वाले उन देशों और क्षेत्रीय संगठनों के साथ साझेदारी को दृढ़ करना चाहिए जो क्षेत्रीय विवादों में चीन की मुखरता के साथ बारे में चिंता साझा करे। गुप्त जानकारी साझा करने, संयुक्त सैन्य अभ्यास और क्षेत्रीय चुनौतियों को लेकर समन्वित प्रक्रियाओं पर सहयोग करना चाहिए, ये भी कहा जा रहा है। और आप देखते हैं कि आर्थिक एवं व्यापारिक उपाय, तो चीन पर निर्भरता कम करने और आर्थिक लचीलापन बढ़ाने के लिए आर्थिक क्षेत्र में विविधता लानी चाहिए और उन देशों के साथ व्यापार समझौते और साझेदारी के बारे में पता लगाना चाहिए जो वैकल्पिक बाजार और निवेश के अवसर प्रदान कर सकते हैं। अभी काफ़ी हद तक हम लोग China के निर्यात पर निर्भर रहते हैं, तो उसे कम करने की बात भी हो रही है। अंतर्राष्ट्रीय मंच, तो अंतर्राष्ट्रीय मानदंडों और सिद्धांतों पर आधारित शांतिपूर्ण समाधान के लिए समर्थन जुटाने हेतु अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर सीमा मुद्दों को उठाना चाहिए भारत को। और क्षेत्रीय अखंडता और विवाद समाधान तंत्र से संबंधित अंतर्राष्ट्रीय मानदंडों एवं सिद्धांतों को कायम रखना चाहिए। और सीमा मुद्दे पर आप देखिए भारत का पक्ष प्रस्तुत करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय कानूनी विशेषज्ञों के साथ जुड़ाव जारी रखना चाहिए। भारत अपनी तरफ से ये सभी कोशिशें कर सकता है। तो इस तरह से आप देखेंगे कि जो China ने अभी हाल ही में standard map ऑफ China का नया संस्करण जारी किया है ना, उसी के परिप्रेक्ष्य में हम लोगों ने इस टॉपिक को कवर किया हुआ है। अगर इससे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे तो आसानी से आप लोग उसके जवाब दे पाएंगे, समझा पाएंगे। और इस तरह के टॉपिक के बारे में एक सामान्य जानकारी जरूर अपने पास रखा करिएगा।